नमस्कार दोस्वों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्वों केशे हैं आप शबी उम्मीद करते हैं कि मातरानी के श्रबाशी आप शबी अपने जुनकाल में बिल्कु है खुश होगी दोस्वों हम आप शबी को बता दें कि आज के इस वीडियो में हम जो बात आप शिवी को बताने वाले हैं वो दोस्वों बहुत ही मैध्पून और बहुत यदा खाश रहने वाले हैं कि दोस्वों आप शिवी को बता दें कि जो श्रमी चल रहा है यह श्मी एक शाथ आपको दो बड़ी चमतकार देखने को मिलेगा जी हैं दोस्तों यह श्में आपका भाग बिल्कुल ही परवल इस्तिती में होने वाले हैं जी हैं दोस्तों और यह श्में आपको जो भी बड़ी कुछ कवर मिलेंगी दोस्तों वे आपके लिए बहुत ही अच्छा होगा लेकिन दोस्तों साथ ही शाथ हम आप शिवी को बता दे कि यह श्मे दो दो शुमश्याएं भी आपकी जुनकाल में आने वाली है एक प्रकार्शिय के हैं दोस्तों आपकी जुनकाल में कुछ भेंकर्शा घटना भी होने वाले हैं जह दोसों इसलिए दोसों आज के इस वीडियो को आप बिल्कुली ध्याश दिखेगा, जह दोसों एक शाथ तो दो मुश्रीबत का आपको शामना भी करना पड़ेगा और दोसों उश्य में आपको शमिश्याह हो शक्ति है लेकिन दोसों इसलिए अगर आप गलत निरले लें लिए आपको इश्यु में कौन सा कारे करना हैं रूप आजकी विडिलो में आपको शारी वात बताने वाले हैं इसलिए इन इसयों इस प्राहिब हो को ध्यान होगा जे दोस्तों हम आप शुभी को बिताएगे कि यह शुमय जो भी शुमय शुमय आपके जुनकाल में आने वाले हैं उश्य भी आप अशानिश से बच जाएंगे बस कुछ बातों का ध्यान आपको रखना होगा कुछ गलत ही आपको जुनकाल में अब नहीं करने होगी जे दोस और दोस्तों उसके बारे में हम इस्तार्स इस वीडियो में बताने वाले हैं तो आप शुभी को बनेती हैं कि आजके इस वीडियो को आप विल्कुल ध्यांश्य देखेःगा अगर आप ईशुयर को मानते हैं भगवान भूलनाथ को मानते हैं तो comment box में सच्चे मंद से हर- अगर आप अभी तक नहीं जूड़े हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, शाथी बैल आइकन को प्रेश कर दें, ताकि दोसों समय शमय पर आपकी राश्य जूड़ी, शबी जानकारियां आपको मिलेंगी, शबी राश्य फल मिलेंगे, जी हैं दोसों तो आई दोसों ब पीछा नहीं चोड़ रही है, एक से बेढ़कर एक शुमश्याएं आपके शाथ लगतार बनी रहती है, दोसों अगर आप इन बातों का ध्यान देंगे, अगर आप पिछले जिवनकाल को एक बार गौर से जांगेंगे, तो दोसों आप उनमें देख पाएंगे, कि पिछले बार में शवी लोग किशी तरह खुश थे, जे दोसों, और दोसों अभी एशा हो गया है, कि दोसों आपके जुनकाल में महनुख खुशियां रूट सी गई है, एक नए ने शत्रू बनते जा रहे हैं, आप जहांपी कार कर रहे हैं, वहाँ पर आपको नुक्शान देखने को मिल रहा है, दोसों आप बहुत ज़्यादा महनुख करते हैं, महनुख जब कभी पीज़े नहीं अड़ते हैं, जे दोसों आप चाहते हैं कि महनुख यह हम अपने युनकाल की शारी खुशियां को पाश रखते हैं, जे दोसों, लेकिन दोसों, शमी के इशास साथ, आप आपके हैं आतों कुछ ऐसी गलती होती है कुछ इसे अंजान से चुक हो जाती है जिनके कारण दोस्तों आपको शमश्याएं घेर लेती है और दोस्तों फिर आप उन्हीं शमश्याओं में फर्ष कर अपने शारी जो भी उपयोगी चीज है एक प्रकार से कहें जिनकाल के शु जिसे दोस्तों आपको लगता है कि हम बाहर नहीं चाह सकते हैं जिहां दोस्तों हम आप शुभी को बता दें कि दोस्तों अब आपको अपने युनकाल में परिशान होने के आउश्यक्ता नहीं है कि दोस्तों समय के शार्द गरहों के इस्तिती बदलती है शमे के शार्द व और अब आपको कौशी कलती नहीं करनी है उसके बारे बात करेंगे शाधी शाध दोस्तों अब आपको कौशी बातों का ध्यान रखना है ताकि दोस्तों फिरे से आपके जुनकाल में कोई शमश्याई ना आए और ना ही आपके जुनकाल में कोई शमश्याई बताए जिन से आ आप मेहनत कर रहे हैं उतना फ़ल आपको नहीं मिल पारह रहा है कुछ लोग मिटटी भी छूता तो शोना बंता है लेकिन आप सोना भी छू देते तो दोस्तों मीठी बन जाता है, कहने का आप जो भिकार कर यह धार कि आपको इसमेर्ष कर नहीं मिर रहे है जिसे आपको लगता है, ख़गवान आपशे ही बहुत फीया राज हो गया है हर जगे आपके जुनकाल में हर वक्त आप जो भिकार कर रहे हैं उनमें आपको मुशिवत का शामना करना पड़ रहा है, उनमें आपको अश्मलताएं हाथ लग रही है, आप एक शमश्या को श्मात कर पाते हैं तो दूसरा शमश्या आपके शामने खड़ा हो जाता है, आप बहुती मुश्खिल से धन संचे नहीं कर पा रहे हैं, दोस्टों वह पेशा भी आपके पाश नहीं रह पाता है वह पेशा भी किशी शमश्याओं में बिगन बदाएं में खर्च हो जाता है वेरत में भी वह पेशा आपके खर्च हो जाती है जो कि आपके लिए जरूरत नहीं थी उन्हें में भी आपका पेशा चला जाता है लेकिन दोस्तों आँज के बाद इनने शमाशाओं को आप श्मापत कर पाएंगे और यह शमाशाएं आपके जुनकाल में आप श्मापत होने भी वाले हैं और आप इने अपने आँखोश यूभी दिखकेँ पाएंगे पर दोसों जिन्दगी में आपके यहां शे जो है परवल मोकी मिलने की शमानाय बढ़ने वाली है दोसों हम जानते हैं कि आपके जुनकाल में अभी रोजगार कारोबार वैपार में लगातार बहुत ही बड़े बड़े अर्चने आ रही है एक शी बढ़कर एक मुश्यूपत आपको देखने को मिल रही है दोसों अब जो भी कोई नई कारेबार की शुरुवात करना चाहते हैं आपको लगता है कि कल परश्रोंग चे शुरुवात करेंगे तो दोसों जिसे ही शुरुवात करने वाले होते हैं उसके पहले ही कोई ने कोई शी मुश्यूवत आपके श निराश नहीं होना है जी दोस्तों निराश होने शी लोग अपने किश्मत का रोना रोते हैं कि हमारे किश्मत में यह चीज नहीं थी दोस्तों यह में आपको क्या करना है अपने गलतियों को देखना है कि आगर आपने कौन सी गलति की है ताकि आपको यह चीज दखने को मिर रहे हैं जिहां दोस्तों इस बात का आप ध्यान रखें आप भूल जाते हैं कि ये लोग हमारी अपने हैं लागे दोस्तों इन बातों को आप याद रखें जो भी आपकी जुनकाल में इश्या व्यक्ति है जो मुझ पर आपके अच्छे बोलते हैं लेकिन पीट बीचे वह आ रख्लिम में आपको बहुत शारी शमयशया वहती हैं आप बहुत ज़्यादा प्रिशान भी हो जाते हैं दोस्तों सबसे पहले ये जो शमयशया चली आ रही है आपकी जुनकाल में इस समाप्त करना होगा ये आपको रोजगार में भी बृद्दी होने कि शम्भाना ही आपको सुचना मिल सकती है जो कि आपको मन को पर्षन कर दे अगर विदेशी आकरमन से जुड़े हैं तो दोस्वों विदेशी यात्रा के और दोस्वों ये जो यात्रा है वो शुक दाएक रहेगा और जिस कारे के लिए आप जाएंगे दोस्वों वो कारे आपका शिंपन हो क्योंक दोस्तों हम आप शुभी को बता दें कि आपने अपने जुनकाल में जो भी कुछ हासिल किये हैं वो आपने दिन रात मेहनत करके आशिल किये हैं आपको विराशत में कोई इशा धन प्राप नहीं हुआ है जिनसे आपने जुनकाल को अच्छी तरीके शुवाइधित कर सकें आपने दिरात मेहनत करके जो भी इशारे धन को अरजित किये हैं दोस्तों यहीं तरकी देख कर आपके कुछ अपने ही लोग आपके शत्रू बन रहे हैं और शत्रू बनकर बेठे भी हैं आप शे जलन की भावना वह रखते हैं पर दोस्तों आप शे यहीं बनितिक करेंगे कि जो भी कुछ लोग एशे हैं जो आपके मुह पर अच्छे बो करते हैं अंदर ये अंदर आपके लिए कोई चिसे शनीदर रचते हैं ताकि आपके आने वाले आगे की जो भी कारे हैं उनमें बिगमाद आया जाए तो दोस्तों इसे शमालना आपको बहुत ज़्यादा उश्यक है आप मुह पर तो किस्टी के कहने ही शकते लेकिन दोस्तों आप शबी को बताते कि ये आपके लिए कमजोरी का शमे हो जाएगा अगर आप मुह पर नहीं कहते कोई बात नहीं है दोस्तों आप उन्हें दिल शे उन लोगों को मिटा कर हटा दिजिए और अपने जुनकाल में अपने कारियों में आप विएस्ट रहे जिया दोस्तों दोस्तों हम आप शबी को बताते कि ये आप इन बातों के ध्यार रखें कि पिछले शमे जो भी आपके शाथ गलत हुआ है उन्हें शबी से आपको चुटकरा मिलेगा ये शमे आपको पनेवानी पर शयम बना कर रखना है और दोस्तों ये आप जो भी बोलेंगे शोच समझ कर बोले जिए दोस्तों नई कारबार की शुरुआत कर रहे हैं नए किसी भी जिउनकाल में आप जा रहे हैं तो दोस्तों ये अपने शब्दों पर आपको चैन करना होगा शब्दों को शोच समझ कर ही बोलना होगा कि अबद्र शब्द का आपको परियोग कहीं पर भी नह करना होगा शाति र दोसे येश में अपने बड़े पुज़ेनूंगा अपको शमान भी करना है इस ब catch on incapable होता है इसे उस्ये होता क्या इसे गुरू गरह जो है मजबुत होता है शाति शाति शाथ शनिदे भी परश्यन होते ही तो जो भी आपके जुनकाल में कोई इससे जडर्फन व्यक्ति है जो कि आप शरहा मांग रहे हो या पिर शरहा के लायक हो। गड़ पर कारी को खड़ देते हैं, यश में आपको अपने कारियों पर शावधनी रखनी होगी, गलत शंगत पर आपको शावधनी रखनी होगी, गलत लोगों के इशाथ आपको नहीं जाना है, जिया दोस्तों यश में लोग आपको परिशान करना चाहेंगे, आपको नुक कारियों को भी वदनाम करवा शक्ति हैं आपके इज़त परत्चा को भी एव मिटा शक्ति ही तो दोस्तों आप इनकी चलांकी शेबचेगा कुछ इसे अपने ही लोग हैं जो दोस्त बनकर जो अपने बनकर आपके लिए शतुरुता कर रहे हैं आपके लिए मुश्यपिते और जो शपलता हैं आपके जोनकाल में मिलने वाली हैं दोस्तों वो आपको बहुत ही अश्वानिश मिलेगा जिया दोस्तों यश्में आपके आर्थी सती बहुत यच्छी बनने वाली हैं पहले से आपके आर्थी सती यश्मी शुधरने वाली हैं जिया दोस्तों आप कुछ झाल में खुश हैं कुशिया होंगी काशमिक धनलाप प्राप्ती होने की शमबहना दिख रही है जेद उसने कुछ यगा nächste करा आप कि इसी ज हत्रिस निवेज़ भी करना चाहते हैं तो दुस्रें उसलों आप ध्यान रखिहेगा कि आयक में अच्छा नहीं है जितना आपके मामले हैं वे आपके प्रक्ष में होने वाली है जी दोसों अकात्मिक धनलाब की प्राप्ति भी आपको एश्में दिख रही है जी दोसों जैसे कि आगर आप किसे सरकारी शिवारत में कोई पेशा इनुवेश्ट किये हैं तो दोसों वहां शिया आपको एश्में धनल प्रद्ध मिल सकता है अगर आप किशी कारे में कारणत हैं तो दोस्तों इसमें आपको पदन्ती मिल सकती है आपके कारियों की जो इस शहरना भी होगी बहुत आपका शिमान करेंगे शाथ शाद दोस्तों यश्मी आपके शमाज में आपका इज़ग परिष्टा बढ़ने वा अपकाल में जो भी आपके जुन्यर के व्यक्ति है उनसे सयोग मिलेगा और उनसे मिला सयोग आपको बहुत वड़ी उंचाईयों तर्ख लेकर जाएगा जिया दोस्तों शाद शाद दोस्तों हम आप शुबी को बात बताना चाहेंगे कि आपको दोस्तों जेसरे कि हमने दोस्तों इनके आपकी शाद हुनिश्य को यापका बाल भी बाका नहीं कर शकता है लेकिन फिर भी आपको थोड़ा शावधनी पतना होगा याश्मे आपको अपनी जुनकाल में पतनी और बच्चे की खिलाब आपको भड़का शकता है और दोस्तों शाद शाद याश्मे आपकी पतनी और आपके बच्चे को भी आपके खिलाब भड़काया जा रहा है ताके दोस्तों घर में किशित ना किशित रखा बिगन बदाया हो कलेश हो आप शी मदबेद हो जिनसे घर टूर जाए और दोस्तों आपकी तरक्की को वो इन्शे रोख सके जे दोस्तों इसे कोई ने कोई मुशिवत आजाए तो दोस्तों इसे लोगों से आपको बस शावधा रहना है इसे लोगों से आपको दूरी बना कर रखना होगा और दोस्तों यहां तक कुछ बातों का आपको विश्यश ध्यान भी देना होगा जो शामने आपका हितकारी होने का दिखावा क करते हैं अपके लिए अच्छी कensor बनने का नाता करते हैं दोसे द्लों को बश उन को दूरर रहना है और उन्षे' आपको up को बता दें कि को इंशान अगर चुगली करने वहाला इंशान है किसी और का बुर्ला İş आप आपके पास आकर कर रहा है तो दोस्तों इस बात का ध्यान तक है यह बात तो तय है कि आपके जाते ही आपका भी बुराई किशी और की पास करेगा दोस्तों यहां बहुत ही महत्पुन बात है जो कि दोस्तों सत्य बात है कड़वा है लेकिन दोस्तों यह शत्य है अगर कोई इंशान आपके पास आकर किशी का चुगली कर रहा है तो दोस्तों जाहिर शी बात है कि आपके जाते ही वह आपका भी चुगली किशी और के पास करेगा दोस्तों वह तो एशा इंशान है जो शत्रक उनसे आपको बस रहना होगा पर दोस्तों अगली जो बाते हैं जिस पर आ देना होगा हैं दोशन यश्मि गुप्त रुप से शत्रु तयार हो रहा है। आपको लुक्षान करना चाहता है। आपको किशी भी हद तक लुक्षान करने के लिए वह जा सकते हैं। तो यह तक कि यश्मि आपके घर में इतिना कलेज डालेंगे। जेदोस्रों आपके घर में घर के कोई भी बच्चे भी आप शे लडाई जोला करके बाहर जा सकता है। के पास नहीं जाना है किशी भी अग्यात इंसाम से के जो यह शाथ खाना पीना आपको नहीं करना है दोस्तों इस बात के ध्यान रखें किशी भी अग्यात के शाथ आपको कहीं पर भी नहीं जाना है एक और बात हम आप शबी को बता दें कि दोस्तों अगर आप घर्षे कहीं बाहर जा रहे हैं तो दोस्वों किशी को बता कर मस जाईए कि कहा जा रहे हैं क्या करने के लिए जा रहे हैं दोस्वों ये कारे अगर आप किशी को बताएंगे तो दोस्वों वो कारे आपका शुपल नहीं हो पाएगा जिया दोस्वों ये बात अपने घर तकी आप श्मित रखें तो आपके लिए बहतर होगा और दोसों एक दो बातें हम आपको यहां पर और बता दें जो कि आपको भिशे सुर्प से इन्हें ध्यान में रखना होगा कभी भी अपने कमाई के बारे में किशी को आपको नहीं बताना है एशा बताएंगे तो दोसों उनमें आपको रहना है दोसों गर आप एशा करते हैं तो दोसों लोगों की बुरी नजर आपको लग जाती है आपके शफलताओं को उनकी लजर लगने से आपके शफलताएं रुख जाती हैं काम में दिकते आने लगती हैं गर परिवार में जगड़े होने लगते हैं बहुत शारी गिरी रखना है शादित दुस्तों हम आप शिव को बता दें कुछ यह स्योधानिया आपको बतनी है जिसची आपको भागी और किश्मत का शाथ मिले दोस्तों या श्मी आपको अपने इनकाल में कभी भी किशी औरत का अपमान नहीं करना चाहिए चाहिए वो और आपकी मां हो बेहन हो या फिर घर में कोई बुढ़ा बुजुर्ब हो पत्ती हो प्रेमिका हो या फिर दोस्तों शमाज में कोई इस्तरियां हो जो कि आपके लिए अच्छे शुभाव रखते हैं दोस्तों शबीक आपको आपको अपमान नहीं करना है किशी आपके भागे खराब हो जाता है तो दोस्तों बात कर दें रखें जिन्दिकी पर शमेश्या आती रहती है किसी भी चेतर में आपको शबलता नहीं मिलती है रोजगार कारोबार में घाटा होती रहती है तो कभी किशी कन्या को अपमान आपको बश नहीं करना है कि अमारे घर में लक्षमी का रूप माना जाता है। हिंदुधर में और इक बहुत महद्पून मान है जिहा किशी और आपमान नहीं करना है। किसी भी बेजवान जानमर या फिर्ट श्राइब शिसू कोई भी हो दोस्तों कि शुरियास के बाद किशी को भी रुपिया पेश ओधार ना दें इसे जीवन में एक से बढ़कर एक समश्या आती रहती है इसका मतलब होता है कि मा लक्षमी को आप घर से बिदा कर रहे हैं और पेशे की दिक्कत भी इन से आती रहती है आर्थिक समश्याय हो जाती है रुजगार कारूवर में जो है किशी परकार की अर्चने आ रही है एक से बढ़कर एक मुश्यवित आ रही है तो दोस्तों उसके लिए आपको किनर को हरी रंका वस्त्र दान करना चाहिए चूड़ी दान करना चाहिए कुछ रूपिय पेश्यों को आप दान कर शकते हैं इ घरण के लिए आपको शुबिलिंग के ऊपर कचे दूध में जल मिला खरर आपको अर्पित करना है जुपन ख कालकी शियमश्या शुमात हो जाएंगी महादेब आपके कश्च को हर लेंगे जे दोस्तों और जिवनमें आपको शुकून मिलेगा दोस्तों अगर आपको आपको महादेव और पारवती का एक शात मुर्ति की पूजा आपको करना है जो भी फोटो है घर में है या फिर मंद्री भी आप जा सकते हैं महादे और पारवति एक शाथ के सोभी चित्र है उनको आपको पूजा करना है जिया दोस्व आपको जल्दी ही अच्छे जिवन साथी आपको मिल जाएगी और दोस्व भीभा में जो भी शमयशा है वो शमापत हो जाएगी जिया दोस्व शाथी-शाथ दोस्व आपको बता नहीं और इने शारे उपाय को करना है कि शमत आपके शाथ देने वाले हैं लाब के शारे मौके आपके लिए बहुती परवल है लाब आपको बहुती महत्मुन मिलेगा जो कि आपके घद परवार को खुश कर देगा तो दोस्तों फिर मिलते हैं नई वीडियो में तब तक के आप शबी का धन्यवाद अपने उनकाल में आप खुश रहें मंगल में रहें धन्यवाद